कर्क रेखा में गया। तो अब ये यहाँ गया, तो अब यहाँ कब जाएगा? तो इसमें क्या चलता है, तीन तीन महीने का हिसाब चलता है। तो जनवरी, फरवरी और यहाँ पे आया मार्च, और मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून। तो ये 21 मार्च से 21 जून में पहुंचेगा यहाँ पे, 21 जून, 21 जून में पहुंचा यहाँ पे। अब यहाँ से जैसा मैंने बताया कि सन जो है यहाँ से यहाँ तक भ्रमण करता है, तो यहाँ पहुंच गया। अब यहाँ से पहुंचने के बाद यहाँ से ये वापस आएगा, तो मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से फिर से ये वापस लौट के कहाँ आएगा, डायरेक्ट इक्वेटर में आएगा। तो अब ये कब आएगा, तीन तीन महीने का जैसे बताया कॉन्सेप्ट चलता है। जनवरी, फरवरी, मार्च में यहाँ आया, अप्रैल, मई, जून में यहाँ आया, जुलाई, अगस्त, सितंबर। अब क्या है, यहाँ पे कब आएगा, सितंबर में वापस, और डेट थोड़ी सी बदल जाती है, तो यहाँ पे आएगा तेईस सितंबर को। अब तेईस सितंबर अब कहाँ जाएगा, अब ये जाएगा इसके नीचे, मतलब कैप्रिकॉन में, मतलब मकर रेखा में जाएगा। तो अब कब जाएगा, तो तीन तीन महीने का चल रहा है, तो सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, मतलब यहाँ दिसंबर में आएगा। तो कौन से दिसंबर, तो बाईस दिसंबर। तो ये डेट आप याद रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए फिर से मैं आपको बता दूं कि ये है आपकी मकर रेखा, ये है इक्वेटर मतलब भूमध्य रेखा, और ये वाली जो है कर्क रेखा। तो क्या सूरज का जो भ्रमण काल है वो इन तीनों के बीच में ही डायरेक्ट रेस जो है पड़ती है। तो सबसे पहले आपके इक्वेटर में आएगी तो वो 21 मार्च को आएगी, फिर सूरज चढ़ेगा तो 21 जून को यहाँ आ जाएगा, फिर सूरज नीचे आएगा तो 23 सितंबर को यहाँ आ जाएगा, फिर और नीचे जाएगा कैप्रिकॉन में तो यहाँ दिसंबर में आ जाएगा। अब मैं आपको बता दूं कि जैसे मान लीजिए इक्वेटर में है सूरज, अभी इक्वेटर में है, तो दिन और रात कहाँ कैसी क्या होगी। जब सूरज आपका है, जब सूरज की डायरेक्ट किरण यहाँ पर इक्वेटर में, तो ऊपर और नीचे दिन और रात बराबर होंगे। मतलब 12 घंटे का दिन होगा तो 12 घंटे की रात होगी, यहाँ नीचे भी 12 घंटे का दिन होगा तो 12 घंटे की रात होगी। लेकिन अब जो सूरज की पोजीशन है वो चढ़ के यहाँ चला गया, मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में डायरेक्ट पड़ रहा है, तो क्या होगा, यहाँ दिन बड़े होंगे और रात छोटी होगी, और यहाँ गर्मी पड़ेगी क्योंकि सूरज यहाँ डायरेक्ट पड़ रहा है, तो यहाँ पे गर्मी पड़ेगी, तो ठंड कहाँ पड़ेगी, ठंड मतलब नीचे पड़ेगी, तो अब ठंड नीचे साइड पड़ेगी। अब यहाँ से फिर कहाँ जाएगा, फिर से सूरज की रेस यहाँ पड़ेंगी डायरेक्ट इक्वेटर में 23 सितंबर को, तो 23 सितंबर को यहाँ पे क्या रहेगी, गर्मी रहेगी। क्या रहेगी, गर्मी रहेगी, मतलब ऊपर दिन और रात बराबर रहेंगे। अब सूरज की पोजीशन है नीचे आ गया, तो यहाँ कैप्रिकॉर्न में अब डायरेक्ट रेस पड़ रही हैं, तो नीचे यहाँ गर्मी रहेगी, दिन बड़े रहेंगे, रात छोटी रहेगी। अब यहाँ गर्मी पड़ेगी और जहाँ सूरज नहीं है तो यहाँ पे ठंड पड़ेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ पे आया होगा। एक चीज मैं और बता दूं कि जो आपकी जो अर्थ है, ये अर्थ है, अर्थ जो ये खुद रोटेशन करती है, तो इसके कारण आपके दिन और रात बदलते हैं। दिन और रात कैसे होती है अगर कोई पूछेगा तो सन के रोटेशन के कारण होती है। किस कारण होती है? सन के रोटेशन के कारण। अगर हम बोलेंगे मौसम क्यों बदलता है, तो मौसम क्यों बदलता है अगर जब सन जो है, ये अर्थ जो है वो सन के रेवोल्यूशन करता है। दिन रात, day night change, day night change कब होंगे? जब क्या होगा? रोटेशन। और जब ये सू- ये घूमेगा ऐसे ऐसे अर्थ घूमेगी सन के, तो ये इसको कहलाता है रेवोल्यूशन।
आशा करता हूँ आपको ये सेशन पसंद आया होगा और प्लीज़ इसको सपोर्ट भी कीजिएगा मेरे सेशन को, मतलब अच्छा लगा हो तो आप तो ही इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। और आपसे एक क्वेश्चन भी है मेरा कि आप कमेंट करके आंसर दीजिएगा। जो हमारा दिन और रात होता है तो वो कुछ कितने घंटे में होता है, मतलब जो अर्थ जो पूरा एक रोटेशन है वो कितने घंटे में लेता है, मतलब एग्जैक्ट आप बताना कि इतने घंटे, इतने मिनट, इतने सेकंड में रहता है। और जो रेवोल्यूशन होता है जिसके कारण मौसम बदलता है, तो वो कितने, मतलब जो एक साल का जो पीरियड रहता है वो कितने डेज़ का होता है, कमेंट करके बताइएगा। Thank you.